कौनिक्षोर करेicio सलमान खान के बारे में एक बहुत इंटरस्टीच अप्टिट और इंटरस्टीच न्यूज आ रही है और ये इतinate इसने इंटरस्टीच है कि आपको जानकर हैरानी होगी जिहार उस्तों यह मजजा आख नहीं बहुत इसी इस बात कर रहा हूं दो अलग-अलग न्यूस है एक ही में जोड़के बनाओं सबसे पहली बात राध ही को OTT पर आने की बात है पिछले कुछ हफ्तों में से सुईत्रों पर बनी थी स्पेशली एक्जिबेटर ये चीज़ सुनके ही डर गए थे झाले की नहीं यह भी कयास लगाएगा यह यह भी कहा जा था कि सलमान खान ने जो Amazon Prime है उनसे डील की 175 से 200 करोड के लिए मांगी सलमान खाने मांगी जो Amazon Prime वाले देने के लिए इंकार करने लगे लिके यहां पर बात साफ ए कि ऐसा कुछ नहीं है एक बहुत heavy heavy amount के लिए I think offer आया थे सल्मान खान को अपनी फिल्म देने के लिए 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 सल्मान खान उसके लिए बिलकुल रही नहीं है यानि कि सल्मान खान चाहते है कि फिल्म पॉब्लिक थेटर में जाकी देखे हो थेटर में ही सीती बजाए तो ये बात है इसके अलावा source का ये कहना है अब प्रभुदेवा नहीं करेए source का ये कहना है कि बहुत लोग को लगता है कि सल्मान खान को OTT content offer नहीं हुए है आपको बता दो कि गलत है जिसे कि The End नाम की अक्षे कुमार की बहुत बड़ी web series है आने वारी जिसके लिए उन्हें 100 करोड के उपर offer हुए है अब ऐसी बात पता चली है कि सल्मान खान को भी digital content के लिए यानकि OTT platform content के लिए 200 करोड का project offer हुआ था जिसे सल्मान खान ने बीना एक second लगाए decline कर दिया उन्हें कहा सीधा सीधा मैं film करूँगा और film मेरी audience के लिए और theater में ही आनी चाहिए यानि कि digital content का जो option था वो भी 200 करोड सल्मान खान को मिलने वाले थे इतनी बड़े high offer को सल्मान खान ने तुरंग इंकार कर दिया और ये news I think बहुत बड़ी news है इसके बारे में जो updates खंगालनी को मिलेगी मैं खंगालूंगा और शायर कुछ पता चलेगा तो आपको जुरू बताओं क्योंकि मैं बहुत excited हूँ कौन से इस प्रजेक्ट था जिसके लिए सिल्मान खान को 200 क्रोड उफर हूए और सिल्मान खाने तो आपको किसी को पता चलेगा जुरू बताएगा आपको क्या इस विडियो पर जुरू बताएगा